नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। महाराष्ट्र में जिस तरीके से सियासी घमासान छाया हुआ है और इसी बीच सीएम Uddhav Thackeray ने कर दिया है फेसबुक पे लाइव आकर एक बड़ा ऐलान, जिस पर उन्होंने कहा है कि वो इस्तीफा देने के लिए तैयार हैं अगर विधायक आकर उनका इस्तीफा लेते हैं। जी हाँ, इस्तीफा देने की बात Uddhav Thackeray ने कर दी है। तो वहीं सात बजे की प्रेस कॉन्फ्रेंस करके एक बड़ा दावा करने वाले हैं Eknath Shinde. इस पूरे मामले पर बात करते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं Shivam Tyagi जी। सर, किस तरीके से देख रहे हैं इस पूरे मामले को? सीएम Uddhav Thackeray खुद ही कह चुके हैं कि वो इस्तीफा देने के लिए तैयार हैं, विधायक आए और ले जाएं इस्तीफा।
नहीं, ये तो प्रॉपर तरीके से एक ड्रामा बिछाया जा रहा है, जिस तरीके से वो कह रहे हैं कि विधायक आए और इस्तीफा ले जाएं, आ जाए। मतलब वो अगर देना होता तो पहले दे देते ना। दो दिन पहले ही Eknath Shinde जी की Aditya thackeray से किसी बात पर बहस हुई थी, ऐसी अनकन्फर्म्ड रिपोर्ट्स चल रही हैं मार्केट में और लोगों में बात चल रही है इस तरह की, उस पर क्यों नहीं किया? ये क्या कोई आज की नाराजगी है? सालों से लगातार कहा जा रहा है कि एक समय में एक एक जब ये मुख्यमंत्री बने थे, Eknath Shinde वो व्यक्ति थे जो Uddhav Thackeray के पैरेलली जिनका चीफ मिनिस्टर के लिए नाम चल रहा था, लेकिन एक व्यक्ति वही नगर विकास मंत्री बनाए गए, उसके बाद उनकी कोई भी फाइल अगर जाती थी पहले बेटे पर, बेटे से मुख्यमंत्री पर, उसके बाद कंफर्म नहीं होना, तो किसी को भी अपनी एग्जिस्टेंस का संकट लगेगा। जहां तक बात एक, एक ये चीज हो गई, दूसरा पहलू इसका ये है कि extreme rightist party Shiv Sena extreme left में चली गई, और किस तरह की भाषा, वीर शिवाजी की धरती पर अगर औरंगजेब को पूजने वालों का समर्थन किया जाएगा, उनकी, उनकी, उनकी जो है वोट्स ली जाएंगी राज्यसभा के लिए, तो हंगामा तो होना है। जिस तरीके से एक शिव सैनिक फील कर रहा था, चाहे ज्ञानवापी का मुद्दा हो शिवसेना चुप, चाहे अयोध्या का मसला हो शिवसेना चुप, चाहे विश्वनाथ का मसला हो शिवसेना चुप, तो ये शिवसेना के विचारधारा में नहीं है, और विचारधारा कोई एक दिन में तो बनती नहीं है। बाला साहेब ठाकरे जिन्होंने इस पार्टी के लिए लड़ाई लड़ी, हिंदुत्व के लिए लड़ाई लड़ी, वो इतने बड़े बड़े लोगों से लड़े, इतनी चीज़ें हुई, इतनी बार उन पर हमला हुआ, और एक बेटा आता है और आकर कहता है कि मैं अपने पिताजी के जैसा नहीं हूँ। वो उनको तो लोग बहला फुसला लेते थे, उनके लिए तो तमाम चीज़ें मतलब वो समझा लेते थे, मैं वैसा नहीं हूँ। मतलब एक बाप जिसने आपको पार्टी दी, संस्कार दी, आपको जन्म दिया, पार्टी बनाई, विचारधारा बनाई, आपने सत्ता के लिए ढाई साल में उसको डिमोलिश करके सारी कहानी खत्म कर दी, उसका रिजल्ट ये होना ही था।
यहाँ पर ये भी चीजें निकलकर सामने आ रही हैं कि सरकार पूरी तरीके से गिरने वाली है और इसीलिए Uddhav Thackeray ने हार मान ली है, इस्तीफा देने की बात की है। सवेरे Sanjay Raut ने भी कहा था कि ज्यादा से ज्यादा सरकार जाएगी और तो कुछ नहीं जाएगा।
आप इस बात को समझ लीजिए कि सरकार दो दिन पहले चली गई है, ये मात्र जो हो रहा है ड्रामा हो रहा है। आप इस चीज़ को समझिए ना, अगर सरकार होती तो क्या Eknath Shinde को, जिनको आप मनाना चाहते हैं, उनको विधानसभा अध्यक्ष के विधानसभा नेता की तरफ से हटाते क्या उनके पद से? नहीं हटाते, क्योंकि उनको तो मनाना था ना। तो उनको हटाने का मतलब ये है कि कोई उम्मीद नहीं बची। जब लोगों को भेजने की वहां पर बात आई, लोग भेजे गए, वो एक फॉर्मेलिटी है। जब आप देखते हैं कि Sharad Pawar जी ने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस करी, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि ये उनका इंटरनल मैटर है, मतलब Sharad Pawar जी ने अपने आप को उससे अलग खींच लिया। उसके बाद कमलनाथ जी आए, तो कमलनाथ जी के लिए ये कहा गया कि सुबह उनको कोरोना है, Uddhav Thackeray जी को बिना रिपोर्ट की, बिना टेस्ट किए हुए, शाम आते आते जब उनको Sharad Pawar जी से मिलना था, सुप्रिया सुले जी से मिलना था, तो उनका कोरोना खत्म हो गया। अभी रिपोर्ट आई है कि कोरोना है ही नहीं। तो सरकार नहीं है।
सरकार अल्पमत में है, सरकार खत्म हो चुकी है, सरकार गिर चुकी है, ये सब सिर्फ ड्रामे हैं और खास तौर पर सिंपैथी के लिए ये सब हो रहा है जो कि नहीं होना चाहिए। कहीं ना कहीं उनको भी पता है कि सरकार अब अस्तित्व नहीं है, सैंतीस की जहां तक जरूरत है भारतीय जनता पार्टी को, अगर सरकार बननी है तो Eknath Shinde तो छियालीस से ज़्यादा क्लेम कर रहे हैं, चौंतीस तो मीडिया कैमराज में वो दिख रहे हैं ना विधायक वहां पर। तो मुझे लगता है कि अब ये जो ढाई साल की इस देश की सबसे करप्ट सरकार चली है, जो सत्तर साल के इतिहास में नहीं चली, आज़ादी के इतिहास में इस देश में, उसकी समाप्ति होने वाली है, जिसके दो दो मंत्री जो हैं जेल में हैं, जिनके एक शहर के कमिश्नर जेल में हैं, उनके एक super cop James Bond jail में हैं, उन बेचारों की तो कोई सुध ही नहीं ले रहा। मैं तो कह रहा हूँ Uddhav Thackeray जी को अपनी कुर्सी का इतना डर हो रहा है, वो बंगार मंत्री जो बेचारे अंदर हैं उनका भी तो कोई ले ले, नवाब मलिक का भी तो कोई हालचाल पूछ ले। और एक और कमाल की बात यह है, मैं तो कहता हूँ कि वहां पर जो जेल है उस जेल के अधिकारी से मेरा निवेदन है कि जो अपने नवाब मलिक हैं उनके हाथों से थोड़ी देर से हटकड़ी हटा दें, अगर हथकड़ी हट जाएगी तो वो अपने ट्विटर वॉल से मंत्री हटा लेंगे, क्योंकि आदित्य आदित्य ठाकरे ने तो मंत्री हटा लिया, नवाब मलिक जो जेल में इतने लंबे समय से वो अभी भी मंत्री बने बैठे हैं, उनकी हथकड़ी खोल दो भैया, ताकि वो थोड़ा अपना मंत्री हटा ले वहां से। सरकार नहीं है अब महाराष्ट्र में।
महाराष्ट्र में सरकार नहीं है, पर उसके बावजूद भी लगातार इन सभी चीज़ों का जिम्मेदार ठहराया जा रहा है MVA सरकार की तरफ से भारतीय जनता पार्टी को। और और Sanjay Raut ने भी कहा था कि यहाँ पर लोटस कमल यानी कि लोटस मिशन को सफलता सफल बनाना चाहती है भारतीय जनता पार्टी।
मेरा बेटा बिगड़ गया, गलती पड़ोसी की, ऐसा तो नहीं हो सकता ना। आपने नर्चर किया, आपने हंगामा किया, आपने अपने पिता की विचारधारा बदली, आपने बाला साहेब ठाकरे की विचारधारा से अलग पार्टी चलाई, आपने शिव सैनिकों का रोज झेला, आपने नीचे जाकर देखा नहीं, घर से तीन घंटे से ज़्यादा बाहर निकले नहीं, जनता के बीच में रहे नहीं, एक अहंकारी सरकार चली आई चली, लगातार पत्रकारों को जेल में डालना और इसके अलावा जो जो राष्ट्रवादी आवाज़ें हैं उनको जेलों में डालना, इसके अलावा जो वहाँ पर अभिनेत्रियाँ काम कर रही हैं उनको जेलों में डालना, कोरोना में किस तरह से घर से ना निकलना, दो दो मंत्रियों का आपका उसमें आ जाना, घोटालों में आ जाना, जेल चले जाना, देश के बड़े कारोबारी के घर के सामने जिलेटिन रॉड रखने के केस में आपके एक सुपर कॉप का जेल चले जाना, क्या कर रहे थे आप ढाई साल से? अरे पैसा कमाने से फुर्सत मिल जाती और आपको कोई कुछ ट्विटर पे लिख देता तुरंत उठा के जेल डाल देते थे। Aditya thackeray के बारे में कुछ कह दो जेल, Uddhav Thackeray जी के बारे में कुछ कह दो जेल, Sharad Pawar जी के बारे में एक अभिनेत्री ने, महिला ने कमेंट किया था, उसको आज बेल मिली है, आज बेल मिली है उसको एक महीने में। देश के प्रधानमंत्री को इतनी गालियां दी जाती थी, तो भैया अहंकार तो खत्म होगा। ढाई साल की जितनी करप्ट ये सरकार चली है उतनी इस देश के इतिहास में कभी चली नहीं।
Uddhav Thackeray ने आज एक तरफ इस्तीफे की बात की है, तो साथ में उन्होंने ये भी कहा है कि अगर शिवसेना का मुख्यमंत्री बनता है इसके बाद तो खुशी खुशी स्वीकार करूंगा BJP का साथ।
ये ड्रामा मुझे लगता है अब उनको करना नहीं चाहिए। जहां तक बात, अगर उनको उतना ही मुख्यमंत्री बनने की लालच नहीं था तो भारतीय जनता पार्टी के साथ चले जाते। अगर इतना ही लालच नहीं था तो जिस विचारधारा के साथ इतने ज़माने से थे उन्हीं के साथ चले जाते। बनना ही सिर्फ मुख्यमंत्री था, उसके लिए चाहे बाला साहेब ठाकरे की विचारधारा को तिलांजलि देनी पड़े, चाहे उनके विचारों को तिलांजलि देनी पड़े, चाहे शिवसेना के विचारों को तिलांजलि देनी पड़ी, चाहे सबको अलग करना पड़ा, चाहे अपनों को दूर करना पड़ा, लेकिन सिर्फ मुख्यमंत्री बनना था। एक चीज समझ लेना चाहिए इस देश, इस देश के युवा और सभी लोगों को, संघ 100 साल होने वाला है अब से 3 साल बाद 2025 में। विचारधाराएं, ये बातें, ये आइडियोलॉजी एक दिन में नहीं बनती हैं। बाला साहेब ठाकरे ने इसके लिए लड़ाई लड़ी थी तो आप यहाँ पहुंचे थे। आज आप 2 साल में अगर उसको पलट कर सोचेंगे कि आप मुख्यमंत्री बने हैं और आगे बने रह सकते हैं, आप बहुत बड़ी गलतफहमी में हैं। इस तरह की चीज़ें नहीं होनी चाहिए।
Eknath Shinde ने भी कह दिया है कि असली शिवसेना के ऊपर उनका हक है। इस पूरे प्रकरण को किस तरीके से देख रहे हैं आप?
जाहिर है 55 मेरा ख्याल है उनके पास टोटल, जिसमें से 37 उनके पास अभी हैं, वो 46 की बात कर रहे हैं। वो मुख्य उत्तर Mumbai में जो हैं उन विधायकों को भी कहा जा रहा है कि उनमें से भी काफी Eknath Shinde के साथ है, क्योंकि विधायक खुश नहीं है। आप समझिए, वोट किस नाम पे मिला था? हिंदुत्व के नाम पे। वोट किस नाम पे मिला था? नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी और शिवसेना क्लब के नाम पे। वोट किसके नाम पे मिला था कि आप जो बाला साहेब ठाकरे की आइडियोलॉजी है उसको चलाएंगे? 2.5 साल में पूरा बदल गए। उस विधायक को तो 2.5 साल बाद फिर से जनता के बीच में वोट लेने जाना है ना। जनता क्या देगी? कुछ नहीं देगी उसको। उसे पता है, तो वो चीजें सुधारना चाहते हैं, बेहतर करना चाहते हैं, और वो तभी हो सकता है तब आप सही विचारधारा के जो साथ जो आपकी थी उसके साथ चलेंगे। उसके साथ तो अभी फिलहाल Eknath Shinde जी ही चल रहे हैं, तो जाहिर है वो ही हैं सच्चे शिवसैनिक।
Sanjay Raut तो इन पूरे प्रकरण को लेकर ये कह रहे हैं कि हम संघर्ष करते रहेंगे, विधायकों को मनाने की कोशिश की जा रही है उनकी तरफ से, तो ये बयान सामने आया था।
Sanjay Raut इस पार्टी के, इस महाविकास अघाड़ी के अगर भस्मासुर कहूं तो गलत नहीं होगा। इस इस पूरे संगठन का और इस पूरी पार्टी का और इस पूरी सरकार का पलीता लगाने में अगर नंबर 1 का किसी का नाम है तो Sanjay Raut का है। हर चीज़ पे रिस्पॉन्स करना, रिएक्ट करना, हंगामा करना, चीज़ों को अलग तरीके से देखना, बार बार Sharad Pawar जी के पास पहुंच के जाना, ऐसा लगने लगा जैसे कि बेशक चाहे मुख्यमंत्री Uddhav Thackeray हैं लेकिन सर, सरकार चल कहीं और से रही है, और ऐसा हुआ भी है। तो ये सब उन्हीं की देन है। कल अभी कह रहे थे बड़े अहंकार में आकर Sanjay Raut जी के वो जो शिंदे जी हैं, Eknath Shinde जी, वो वापस आ जाएं तो ज़्यादा बेहतर है, नहीं तो मंत्री पद भी जा सकता है। अरे सरकार ही नहीं रही तो मंत्री पद क्या रहेगा? मतलब आप समझ नहीं सकते किस तरह की बातें करते हैं। ऐसा लगता है जैसे ज़मीन से 1 किलोमीटर ऊपर दूर कहीं आसमान में थे, मतलब पता ही नहीं है ग्राउंड पे क्या चल रहा है। इस तरह की सरकारें ज़्यादा दिन चलती भी नहीं है। और मैं सरप्राइज्ड इस वजह से हूं कि ये 2.5 साल चली कैसे, टेक्निकली तो ये 2.5 साल भी नहीं चलनी थी।
यहीं पर यह भी बात सामने आ रही है कि जहां एक तरफ शिवसेना यानी कि MVA सरकार पूरी तरीके से टूट चुकी है, गिर चुकी है, तो वहीं दूसरी तरफ अगर सवाल BJP की सरकार का आ रहा है तो BJP के मंत्रियों ने कहा है कि अभी हम जल्दबाजी में कुछ फैसला नहीं लेना चाहते, ना इस पे बयानबाजी। BJP क्यों चुप है, चुप है इस पूरे मामले को लेकर? Eknath Shinde भी ने, Eknath Shinde ने भी इस चीज का जिक्र किया है कि अभी BJP के कॉन्टेक्ट में नहीं है वो।
मुझे लगता है कि BJP एक बाहरी एंटिटी इसमें ज़्यादातर है, प्रॉब्लम अंदर का है, टसल अंदर का है। एक विचारधारा के जो विचारधारा जिन लोगों ने बदली उनमें और एक जो विचारधारा के साथ खड़े उन दो लोगों में लड़ाई है। उन दो लोगों में लड़ाई है तो लड़ाई के बाद वही तय होगा कि चीज़ें कैसे करनी है, वही इस बात को बताएंगे। तो मेरा अपना मानना है कि यहाँ पर जो खास तौर पर ये सारी चीज़ें चल रही हैं उसको देखते हुए ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि BJP उसमें एंटिटी नहीं है, वो दूर रहे। और दूर इसलिए भी है क्योंकि जब ये चीज़ें सॉर्ट होंगी उसके बाद एक पिक्चर क्लियर होगी कि भाई कितने लोग Eknath Shinde जी के साथ हैं, कितने सरकार में आ सकते हैं, क्या सरकार बनाने का कोई फॉर्मूला हो सकता है, क्या किसी तरीके से कोई चीज़ें आगे ले जाई जा सकती हैं। बट इतना ज़रूर है, दूर से ही क्यों ना सही भारतीय जनता पार्टी ने उनके नीचे की ज़मीन तो खींच ली है।
एक तरफ इस पूरे प्रकरण को लेकर एमवीए सरकार की तरफ से ये एलिगेशन भी लगाया जा रहा है कि ये बार-बार पे जो सरकार टूटने की बात की जा रही है ये सत्य नहीं हो सकती, क्योंकि इससे पहले 2019 में भी ऐसा ही हुआ था। BJP ने अजीत पवार को अपने साथ ले लिया था और दूसरे दिन ही अजीत पवार वापस आ गए थे।
वो समय और था, ये समय और है। यहाँ पर ढाई साल सर्व करने के बाद एक मिनिस्टर को ये चीज़ लगा है, लगातार उनको दबाना। लगा 2019 में किसी को ये नहीं पता था कि शिवसेना इस तरीके का बर्ताव करेगी, किसी को नहीं पता था कि शिवसेना कतई हिंदुत्व से हटकर एक दूसरी लाइन ले लेगी, किसी को नहीं पता था कि 26 साल मेहनत करने के बाद, बाला साहेब ठाकरे के बाद और इतनी बड़ी सी एक लड़ाई लड़ने के बाद उनके पुत्र सत्ता में आएंगे और इस तरीके से चीज़ें छोड़ के उधर चले जाएंगे। ये तो देखने के बाद फैसला हुआ है ना। आप क्या मानते हैं इस देश में कोई भी ऐसा शिवसैनिक होगा जो राम मंदिर के साथ ना खड़ा हो, काशी विश्वनाथ के साथ ना खड़ा हो, ज्ञानवापी के साथ ना खड़ा हो? और उसी में पार्टी के जो प्रमुख हैं, जो परिवार है, जो बाप और बेटा हैं, वो एक भी शब्द उस पर नहीं बोल रहे हैं क्योंकि वो सत्ता में मलाई खा रहे हैं या सत्ता में है। तो शिवसैनिक को तो दुख होगा ना, और हर एक कार्यकर्ता को दुख होगा क्योंकि वो उनकी आइडियोलॉजी थी। अब उस चीज़ को छोड़कर अगर वो सिर्फ एक परिवार की सोचेंगे तो फिर शिवसेना कहाँ रह गई? शिवसेना वहाँ है जहाँ शिवसैनिक हैं, शिवसैनिक वहाँ है जहाँ हिंदुत्व है, हिंदुत्व वहाँ है जहाँ वो सब समूह में है। तो इसलिए आज जो स्वरूप बदला है यही सच असली स्वरूप है।